एक गर्म धूप वाले दिन जंगल में एली नाम की एक दोस्ताना हाथी नदी के किनारे टहल रही थी। उसे ठंडी हवा और बड़े बड़े पेड़ों की छाया में घूमना बहुत पसंद था। एली अपने दयालु दिल के लिए जानी जाती थी और हमेशा दूसरों की मदद करने के लिए तैयार रहती थी। जैसे ही वह चल रही थी, उसने एक छोटी सी आवाज़ सुनी, बचाओ, बचाओ। एली वहीं रुक गई और ध्यान से सुना। आवाज़ धीमी थी, लेकिन बहुत ही परेशान करने वाली थी। उसने इधर उधर देखा और देखा कि एक छोटी चींटी जमीन में गहरे दरार में फंसी हुई थी। चींटी का नाम एंडी था और वह खुद से बाहर नहीं निकल पा रही थी। तुम ठीक हो छोटे दोस्त? एंडी हाँफते हुए ऊपर की ओर देखता है और कहता है, मैं खाना ढूंढते हुए इस दरार में गिर गया और अब बाहर नहीं निकल पा रहा हूं। एली ने बिना किसी हिचकिचाहट के अपनी लंबी सूंड नीचे की, उसे एंडी के चारों ओर धीरे से लपेटा और उसे दरार से बाहर निकाल दिया। एंडी ने खुद को साफ किया और आभार से एली की ओर देखा। धन्यवाद एली, मुझे नहीं लगता था कि मैं कभी यहां से बाहर निकल पाऊंगा। एली मुस्कुराई और कहा, इसकी चिंता मत करो। कभी कभी हम सभी को मदद की ज़रूरत होती है, चाहे हम बड़े हों या छोटे। एंडी ने एक पल के लिए सोचा और कहा, तुम सही कह रही हो। तुम इतनी बड़ी और ताकतवर हो और मैं इतना छोटा और नाजुक हूं। यह अद्भुत है कि हम फिर भी एक दूसरे की मदद कर सकते हैं। एली हंस पड़ी। ताकत हमेशा आकार से नहीं होती। तुम छोटे हो, लेकिन मुझे यकीन है कि तुम्हारे पास भी अपनी ताकतें हैं। जैसे ही वे बात कर रहे थे, जंगल में एक जोरदार गर्जना गूंजी। एली और एंडी दोनों ने देखा कि जंगल के पेड़ों के बीच एक तेज आंधी चलने लगी। हवा और तेज हो गई और आसमान धूसर हो गया। ओह नहीं, तूफान आ रहा है, एली ने कहा। उसकी कानें चिंता से फड़फड़ा रही थीं। वे दोनों सुरक्षित जगह की ओर भागने की कोशिश करने लगे, लेकिन हवा और तेज हो गई और एली का बड़ा आकार उसे जल्दी से चलने में कठिनाई पैदा कर रहा था। एंडी, जो बहुत छोटा था, आसानी से लंबे घास के बीच से गुजर गया, लेकिन उसने देखा कि एली संघर्ष कर रही थी। हवा ने उसे संतुलन खोने पर मजबूर कर दिया और वह किसी सुरक्षित जगह को ढूंढ नहीं पा रही थी। अपने बड़े दोस्त को मुसीबत में देखकर एंडी ने जल्दी से सोचा। उसे पास की एक छोटी गुफा याद आई, जहां वह और अन्य चींटियां बुरे मौसम में छिपते थे। एली, मेरे पीछे चलो, एंडी ने हवा के ऊपर से चिल्लाया। उसने पेड़ों और घास के बीच जिगजैग करते हुए गुफा की ओर मार्गदर्शन किया।
एली ने अपनी पूरी कोशिश की एंडी के छोटे कदमों का पीछा करने की, लेकिन हवा ने इसे मुश्किल बना दिया। जब वह लगभग हार मानने वाली थी, एंडी फिर से उसके पास दौड़ा और चिल्लाया, हम लगभग पहुंच गए हैं, हार मत मानो। आखिरी प्रयास के साथ एली ने आगे बढ़ते हुए एंडी का पीछा किया। अंततः वे गुफा तक पहुंच गए। गुफा छोटी थी, लेकिन एली उसमें किसी तरह समा गई, ठीक समय पर, क्योंकि तूफान बाहर भयंकर था। दोनों अंदर बैठे और अपनी सांसें वापस पाईं। एली ने एंडी की ओर हैरानी से देखा। तुमने मुझे बचाया। मैं बिना तुम्हारे इस जगह को कभी नहीं ढूंढ पाती। एंडी ने गर्व से मुस्कुराते हुए कहा, देखा, भले ही मैं छोटा हूं, फिर भी मैं मददगार हो सकता हूं। एली ने सिर हिलाते हुए कहा, तुम सही कह रहे थे। ये इस बात पर निर्भर नहीं करता कि हम कितने बड़े या छोटे हैं, बल्कि इस पर निर्भर करता है कि हम अपनी क्षमताओं का उपयोग कैसे करते हैं दूसरों की मदद करने के लिए। तूफान आखिरकार थम गया और जंगल फिर से शांत हो गया। एली और एंडी गुफा से बाहर निकले। सूरज फिर से चमक रहा था। वे जंगल में वापस टहलने लगे, शांति और खुशहाली का आनंद लेते हुए। उस दिन से वे सबसे अच्छे दोस्त बन गए, हमेशा एक दूसरे का ख्याल रखते।